Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Saini learning classes. मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं PhD प्रोग्राम से रिलेटेड कुछ नॉलेज अबाउट जेबी पंत। ठीक है कि जेबी पंत का एग्ज़ाम कब है और PhD में आप किस तरह से एडमिशन ले सकते हैं और किस किस साइंस मेजर ग्रुप में आपकी सीट्स हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, तो PhD प्रोग्राम्स के लिए जैसे कि अभी भी आपके फॉर्म्स आए हुए हैं तो आप फॉर्म जो हैं वो भर सकते हैं। इसके जो डेट्स हैं अभी मैं आपको बता देती हूँ, ये देखिए। ठीक है, अगर आप UG master M M C A and PhD की लास्ट डेट देखेंगे तो क्या है, दस पाँच दो हज़ार इक्कीस है। ठीक है, ऑनलाइन फिलिंग की डेट्स यहाँ पे देखो दे रखी है। Online filling of application form is पंद्रह तारीख से ये क्या हो रहे हैं, शुरू हो रहे हैं, तो पंद्रह से तीस तक आपके ये शुरू हो जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना, online filling of application form for M Tech programs and sponsored candidate of for master M Tech and PhD program, जो कि जेबी पंत के एम्प्लॉय एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट से हैं, उनके लिए डेट जो है वो ये वाली दी गई है। ठीक है, फिर जो इसकी फाइनल लास्ट डेट है वो क्या है, दस पाँच दो हज़ार इक्कीस। तो आपको जो फॉर्म भरने हैं वो पंद्रह तारीख से भरने जो हैं वो शुरू हो चुके हैं, तो आपको फॉर्म जो है जल्दी से जल्दी भर लेना है तीस अप्रैल से पहले। ठीक है, नेक्स्ट है एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहती है, जनरल और ओबीसी के लिए बारह सौ रुपये रहती है और S C S T and P H के लिए जो रहती है आपकी फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए रहती है सिक्स हंड्रेड। ठीक है, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जब फॉर्म आप फिल कर लेते हैं उसके बाद आपको ये जो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हैं इन्हें कहाँ भेजना होता है, यूनिवर्सिटी भेजना होता है। ठीक है, एक एनवेलप में रख करके। तो जैसे कि इसमें confirmation page of application form, जो आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे उसका जो कन्फर्मेशन पेज निकल के आएगा वो आपको प्रिंट आउट करके ले के रखना है। जो कॉपी है ऑनलाइन फ़ीस सबमिट की वो आपको रखनी है। इसके साथ साथ सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट होना चाहिए, डोमिसाइल होना चाहिए यूजी के लिए। फिर सेल्फ अटेस्टेड अगर आपके पास कोई वेटेज सर्टिफिकेट है और आप एलिजिबल हैं तो वो होना चाहिए। ठीक है, फिर इसके साथ जो मेन इंपॉर्टेंट है कि सेल्फ अटेस्टेड हाई स्कूल की मार्कशीट्स, जितने भी आपके क्वालिफाइंग एग्जाम्स हैं वो सभी मार्कशीट आपको क्या करनी है, यहाँ पर सेंड करनी है। ठीक है, तो ये जो है आपका बारह इंटू नौ का आपका पूरा क्या होना चाहिए, एनवेलप होना चाहिए। इसके अंदर आपको सभी जो डॉक्यूमेंट्स है वो रखने हैं। और ये किसको सेंड करना है, ये आपको सेंड करना है controller of examination JB Pant university of agriculture and technology. ये पूरा एड्रेस यहाँ पे दे दिया गया है, यहाँ पे आपको ये भेजना है। ठीक है, तो ये आपके फॉर्म फिल करने तक की चीज़ें रही। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए, सबसे पहले फॉर्म फिल करने से पहले आपको ये चेक करना होता है कि आपके उसमें कितने सीट्स हैं। ठीक है, और जितनी भी नॉलेज है इसमें देखो लिखी हुई है कि आपको फ़ोटोज़ का साइज़ क्या होना चाहिए और कितनी फ़ीस है, क्या है, ये सभी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। आप प्रोस्पेक्टस जो हैं वो पढ़ सकते हैं। अभी मैं आपको मेन चीज़ जो है वो बता देती हूँ। ठीक है, तो मेनली देखो यहाँ पे ये एग्ज़ाम सेंटर भी दिया गया है। आपका जो पीएचडी का पेपर होता है वो सिर्फ और सिर्फ पंतनगर में होता है, ठीक है। अगर आप पीएचडी के लिए यहाँ पे फॉर्म भरेंगे तो आपको पंतनगर ही आना पड़ेगा एग्ज़ाम देने के लिए। ये चीज़ आप अपने माइंड में सेट रखें, ठीक है। अब देखिए number of seats and eligibility, तो यहाँ पे जो पीएचडी प्रोग्राम्स हैं ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट पीएचडी प्रोग्राम्स हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स जिसका कोड एक है, इसमें कितनी है, जिसके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है वो तीन सीट है और अदर स्टेट की एक सीट है। इसके लिए आपको चाहिए एमएससी एग्री एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स, इस इन सभी चीज़ों में यहाँ पे इसका मिनिमम एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन दे दिया गया है, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पे आप इजीली पढ़ सकते हैं इन सभी को। मेरा जो मेन सब्जेक्ट है मैं उसके बारे में ज़्यादा जानती हूँ तो मैं उस पे ज़्यादा फोकस करूँगी, ये देखिए, ठीक है। अलग अलग यहाँ पे पीएचडी प्रोग्राम्स चलते हैं, इसी हिसाब से आप जो यहाँ पे दिए गए हैं उनको आप इजीली जो है उन पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं। सो, अभी मैं अपने जो मेन प्रोग्राम है मेरा साइंस मेजर्स में है, ठीक है। तो साइंस मेजर में है microbiology. तो microbiology का जो कोड है वो क्या है, फोर्टी सेवन है। इसके अंदर तीन सीटें हैं। किसकी तीन सीटें हैं? जिनके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है, ठीक है। और एक सीट किसकी है? एक सीट अदर स्टेट की होती है। फिर यहाँ पे जो मेन मिनिमम एलिजिबिलिटी है क्या है कि मैक्सिमम एग्रीकल्चर इन microbiology या एम एस सी होनी चाहिए microbiology में। एमएससी अगर आपके पास इन्वायरमेंटल microbiology में, बायोकेमिस्ट्री में है, फूड टेक में है, बायोटेक में है, इन्वायरमेंटल साइंस में, तो आप इस फॉर्म को क्या है भर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जितनी भी एलिजिबिलिटी लिखी गई है, अगर आपके पास ये सभी चीज़ें हैं एमएससी में तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं microbiology के लिए। इसी तरह से मॉलिक्यूलर बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी जिसका कोड क्या है फोर्टी एट है, इसमें चार सीटें हैं आपके उत्तराखंड के डोमिसाइल जिनके पास है और एक सीट है जिसके अदर्स के लिए, ठीक है। इसमें भी आप देख सकते हैं मिनिमम एलिजिबिलिटी इन्होंने लिख दी है कि MSc agriculture, MSc in biochemistry, microbiology, यानी कि अगर आपके पास एमएससी microbiology है तो आप मॉलिक्यूलर बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी में भी भर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपके क्या हैं ये डिग्री प्रोग्राम्स चलते हैं और उसके बाद आपका एग्ज़ाम देना होता है। अगर आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाते हैं तो एग्ज़ाम क्वालिफाई के बाद आपकी काउंसलिंग होती है, देन आफ्टर आपके पीएचडी में एनरोलमेंट जो है वो शुरू हो जाता है, फ़ीस वगैरह सबमिट होकर के, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा सेशन जिसमें आज मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि पीएचडी में admission लेने का यहाँ पे क्या तरीका होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको सीट्स देखनी है, उसके बाद आपको फॉर्म फिल कर लेना है, ठीक है। और फॉर्म जो है लास्ट डेट से पहले ज़रूर फिल करके रखें और उसके बाद जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको बोले गए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट आपको यहाँ सेंड करने ज़रूरी हैं, ठीक है। फिर एग्ज़ाम देना है, एग्ज़ाम देने के बाद एग्ज़ाम आपको क्लियर करना है अच्छे से, आप अपनी बुक्स वगैरह पढ़ें, एमएससी में आपके पास जो भी बुक्स रही होंगी, ठीक है। और फिर अगर आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाता है तो आप यहाँ के बोनाफाइड स्टूडेंट जो हैं वो कहलाएंगे। So that's all for today. I hope आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। Bye bye everyone, thanks for joining.